Hello everyone, welcome to Inspired Mechanical. इस वीडियो में हम डायगोनल स्केल के बेसिक्स के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे और एक दो प्रॉब्लम डिस्कस करेंगे डायगोनल स्केल की ही। अब प्लेन स्केल तो हम पढ़ चुके हैं, लेकिन डायगोनल स्केल क्या होता है, डायगोनल स्केल को डायगोनल स्केल ही क्यों बोला जाता है और क्या ये मेजर करके देता है हमें, इसके बारे में थोड़ा सा देखेंगे। ये एक एग्जाम्पल की मदद से समझेंगे। तो डायगोनल स्केल क्या करता है, एक ही बार में तीन कंसेक्यूटिव यूनिट्स को ड्रॉ करके दिखाता है। लेकिन अब डायगोनल स्केल को डायगोनल स्केल ही क्यों बोलते हैं, इसका थोड़ा सा समझा जाए। देखिए, मान लिया ये हमारा पहला डिवीज़न था, जो डिवीज़न हम करते आए हैं प्लेन स्केल में, हमने क्या करना है, इस डिवीज़न के 5 इक्वल हिस्से करने हैं। तो वो तो 5 इक्वल हिस्से आसानी से हो जाते थे। हम क्या कर देते थे, एक्यूट एंगल पे लाइन ड्रॉ कर देते थे और कंपास की मदद से हम डिवीज़न मार्क करते थे और जीरो को लास्ट एंड से मिला के पैरेलल लाइन ड्रॉ की, 5 इक्वल हिस्से मिल गए। अब देखिए, ये हमने 5 डिवीज़न तो कर लिए हैं, लेकिन ध्यान दीजिए, अगर हमें इस छोटे से डिवीज़न के, या यूँ कहें इस छोटे से डिवीज़न के अगर ज़्यादा इक्वल पार्ट करने पड़ जाए, मान लीजिए 0 से 1 तक हमें 20 इक्वल हिस्से करने पड़ गए। अब लेंथ देखिए कितनी छोटी है, लेंथ देखिए कितनी छोटी सी है, क्या हम इसके ईजीली कर पाएंगे? बहुत मुश्किल रहेगा। बहुत पतली पतली लाइनें आप ड्रॉ करेंगे तो भी ये कहीं ना कहीं एक दूसरे के साथ टच कर जाएंगी और इक्वल डिवीज़न करना आपके लिए बहुत मुश्किल रहेगा। अब डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम्स में होता क्या है, 3 यूनिट आपको रिप्रेजेंट करनी होती हैं, तो 3 यूनिट रिप्रेजेंट करेंगे, 2 तो इजीली कर लेते हैं हम प्लेन स्केल से, लेकिन जो तीसरी यूनिट रिप्रेजेंट करनी होती है उसमें हमें दिक्कत आती है। तो इस तरीके से ये रेक्टेंगल बनती है। तो इसके अंदर हम देखिए करते क्या है, ये 5 डिवीज़न कर लिए हमने इस पर्टिकुलर लेंथ के इक्वल, तो हमने क्या किया, इस रेक्टेंगल के डायगोनल को मिला दिया। अब मैं डायगोनल स्केल को डायगोनल स्केल क्यों बोलते हैं और कैसा इसका मेथड है वो समझाने जा रहा हूँ। ध्यान दीजिएगा कि भाई एक रेक्टेंगल है मेरी, ठीक है, इसके बेस के मुझे 5 हिस्से तो मिल गए हैं, ठीक है। अब ये 5 हिस्से क्या दूसरे मेथड से भी मिल सकते हैं एक्यूट एंगल के अलावा, वो मेथड देखने जा रहे हैं। हमने इस रेक्टेंगल के क्या कर दिया, 5 इक्वल हिस्से कर दिए। ये जो रेक्टेंगल है इसके डायगोनल के 5 इक्वल इक्वल हिस्से कर दिए, ठीक है। इन पांचों इक्वल हिस्सों से आप परपेंडिकुलर जैसे ही ड्रॉप करेंगे, ठीक है ना, तो आपको क्या मिलेगा, ये वाली लेंथ, देखिए ध्यान दीजिएगा, ये वाली लेंथ और ये वाली लेंथ क्या मिलेगी आपको, इक्वल मिलेगी, ठीक है। तो कहने का मतलब, अगर हम इस, ये है हमारा रेक्टेंगल के डायगोनल वाला प्रिंसिपल, अगर हम रेक्टेंगल के डायगोनल वाले प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग डिवीजन करते हैं तो हमें इक्वल डिवीजन मिलते हैं, कहाँ पे, इस रेक्टेंगल के बेस में, जहाँ से हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करते हैं। इसीलिए हमें डायगोनल स्केल को डायगोनल स्केल बोलना पड़ता है और कोई रीज़न नहीं है। ये डायगोनल वाला प्रिंसिपल है। तो अगर आप इस डायगोनल के 50 हिस्से भी कर लेंगे और उन 50 हिस्सों से परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये बेस कितने भागों में डिवाइड हो जाएगा, जितने भागों में आपने डायगोनल को डिवाइड किया है। अब देखिए थोड़ा सा और इसको समझते हैं। मान लीजिए ये हमारी लेंथ थी, इसके अंदर हमने 5-5 मीटर कहें या सेंटीमीटर कहें तो इसके इक्वल डिवीज़न कर लिए। कितने? 30 तक हमने स्केल को मेज़र कर लिया। देखिए 0, 5, 10, 15, 20, 25 और 30, इस तरीके से परपेंडिकुलर भी ड्रॉ कर लिया, जो लाइट लाइनें दिखाई दे रही हैं आपको। अब इस छोटी सी ट्रायंगल पे फोकस करते हैं। ये देखिए, ये 25 से 30 वाली, 25 से 30 वाली ट्रायंगल के ऊपर फोकस करते हैं, जो इसकी हाइट ये है। हमने क्या किया, जैसे यहाँ डायगोनल ज्वाइन किए थे वैसे ही हमने डायगोनल को ज्वाइन कर लिया। इसी तरीके से बहुत सारे रेक्टेंगल बन जाएंगे, 1 2 3 4 5 6, 6 रेक्टेंगल बन गई और 6 के 6 रेक्टेंगल के हमने क्या कर लिया, डायगोनल्स को ज्वाइन कर लिया। इस तरीके से डायगोनल को ज्वाइन किया। अब हमें इस डायगोनल के कितने हिस्से करने हैं, 5 इक्वल हिस्से करने हैं, क्योंकि ये यूनिट देखिए 0 से लेकर 5 तक है। अब मुझे इस छोटे से डिवीज़न के 5 हिस्से करने हैं, इसीलिए हम ये काम कर रहे हैं। तो हमने क्या किया, इस डायगोनल को यहाँ से ऊपर तक ज्वाइन करा दिया। अब हमें इस डायगोनल के 5 इक्वल हिस्से करने हैं। इस डायगोनल के 5 इक्वल हिस्से कैसे करेंगे, सेम वही प्रिंसिपल अप्लाई करेंगे। अगर हम बेस के 5 इक्वल हिस्से कर देंगे तो डायगोनल के भी हो जाएंगे। जैसे हमने यहाँ क्या किया था, डायगोनल के 5 इक्वल पार्ट किए थे और बेस के अपने आप हो गए थे। सिमिलरली अगर हम इस बेस के 5 इक्वल हिस्से कर दें तो डायगोनल के 5 इक्वल पार्ट ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। तो ये लाइनें हमारी गई जीरो, यहाँ पे कर सकते हैं आप ऐसे एंगल, एक्यूट एंगल ड्रॉ करके 5 को यहाँ से मिला के, वो पैरेलल लाइन वाला मेथड, ठीक है। तो ये जो लाइनें जाएंगी आपकी हॉरिजॉन्टल, ये डायगोनल को 5 इक्वल हिस्सों में डिवाइड करती हुई चली जाएंगी। और जब हम देखिए, ध्यान दीजिएगा, ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट, ये और ये, यहाँ से जो हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे वो 0 से लेकर 5 वाले डिवीज़न को 5 हिस्सों में काट देगा। सिमिलरली 5 से 10, सिमिलरली 10 से 15, 15 से 20, 20 से 25 और 25 से 30 के हमारे इक्वल डिवीज़न हो जाएंगे। अब देखिए इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई और कर देते हैं। क्या हमें ये वाली लाइनें ड्रॉ करने की ज़रूरत है? ये लाइट लाइन है जो परपेंडिकुलर इस तरीके से, हम इन लाइनों को हटाना चाहते हैं ताकि हमारी जो कंस्ट्रक्शन है वो सिंप्लीफाई हो जाए। हम इन लाइनों को हटा देंगे। हम क्या करेंगे, 25 वाले डिवीज़न को ऊपर मिला देंगे और ड्राफ्टर को ऐसे रोटेट करके और वहीं नट को कर देंगे टाइट और लाइनें आ जाएंगी हमारी पैरेलल। तो 20 से 15 से 10 से और 5 से और 0 से हमारे डायगोनल चले गए। अब इस स्केल के ऊपर अगर मुझे 6 पढ़ना है तो देखिए 0 से 5 ऊपर की तरफ चलेंगे डायगोनल, 6 पढ़ लिया हमने। अगर आपको 8 पढ़ना है तो कैसे चलेंगे, 0 तो यहाँ है ही, 5 से डायगोनल ही चलना है, 5 तो यहाँ है, 6 7 8, ठीक है ना। अगर हमें पढ़ना है 19, 0 से 15, 15 के बाद 16, 17, 18, 19, इस तरीके से पढ़ना है हमें। 23 पढ़ना है, 0 से 20, 20 से डायगोनल ही चलना है बेटा, इसी डायगोनल के ऊपर 21, 22, 23, ठीक है ना। 27 पढ़ना है अगर 0 से 25 तक आए, 25 के बाद 26 और ये 27, इस तरीके से डायगोनल स्केल हमारा प्रोसीड करता है। तो ये मेथड रहेगा आपका। अब देखिए प्रॉब्लम डिस्कस करते हैं, फिर आपको थोड़ा सा और क्लियर हो जाएगा कि डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम कैसे करनी होती है। कंस्ट्रक्शन पे ना जाइए, अभी हम इसको बताते हैं।
तो आपको ये सिंपल लगेगी। देखिए, कंस्ट्रक्ट ए डायगोनल स्केल, एक डायगोनल स्केल हमें कंस्ट्रक्ट करना है जिसका RF कितना है 1:50 to show metre, decimetre and centimetre. एक ऐसा स्केल बनाना है जिसका RF 1/50 हो, लेकिन वो क्या क्या रिप्रेजेंट करे, मीटर, डेसीमीटर और दूसरा सेंटीमीटर, यानी 3 यूनिट को रिप्रेजेंट करे। And long enough to measure up to 5 metre, और 5 मीटर तक वो मेजर कर सके। मेरा स्केल इतना लंबा होना चाहिए, उसके ऊपर मैं ये 3 यूनिट देख सकूं। उसके बाद हमें क्या करना है, इंडिकेटिव स्केल के ऊपर 3 मीटर और उसके बाद आपका 4 डेसीमीटर एंड 6 सेंटीमीटर, ये चीज़ मुझे मेज़र करके दिखानी है उस स्केल के ऊपर। अब देखिए, लेंथ ऑफ स्केल हमें कैसे निकालते थे, RF लिखा और RF को हमें maximum length to be measured से मल्टीप्लाई कर दिया। कितना स्केल मापना चाहिए, लॉन्ग इनफ टू मेजर, ये जो सेंटेंस जहाँ लिखा दिखाई दे वहाँ से आपको उठा लेना है 5 मीटर। 5 मीटर का हमें क्या करना है, सेंटीमीटर में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो सेंटीमीटर में रिप्रेजेंट कर दीजिए, mm में रिप्रेजेंट करना चाहते हैं तो mm में रिप्रेजेंट कर दीजिए। यहाँ इसने क्या है, सेंटीमीटर में रिप्रेजेंट कर लिया, तो इसने 5 मीटर को सॉरी mm में रिप्रेजेंट कर दिया है, तो 5 को हमने 100 से मल्टीप्लाई किया तो ये सेंटीमीटर में हो गया, 10 से और मल्टीप्लाई कर दिया तो mm में हो गया ये, ठीक है ना। आपका 100 mm या यूँ कहें 10 सेंटीमीटर आ गया है, 100 mm आ गया है या यूँ कहें 10 सेंटीमीटर। अब मैंने क्या किया है, आपको समझाने के लिए इस लेंथ को थोड़ा सा बड़ा ले लिया है ताकि आपको ये वाला पार्ट मैं अच्छे से समझा सकूँ, ठीक है ना। तो स्केल की लेंथ कितनी हो गई है हमारी, 100 mm हो गई है, ठीक है, या 10 सेंटीमीटर हो गई है। तो आप क्या करेंगे, 10 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ करेंगे जो कि कितनी यूनिट को रिप्रेजेंट करेगा, 5 मीटर लेंथ को रिप्रेजेंट करेगा। तो 5 मीटर लेंथ को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, 10 सेंटीमीटर की लाइन, या यूं कहें 100 mm की लाइन। अब इस 100 mm की लाइन के मैं कितने इक्वल डिवीजन करूं कि मुझे एक एक मीटर मिल जाए, क्योंकि मुझे शो क्या करना है, 3 मीटर तो शो करना ही है, ठीक है ना। 3 मीटर कब शो हो पाएगा, जब 5 मीटर के कम से कम मैं 5 इक्वल हिस्से तो करूं, ताकि हर एक डिवीजन कितने का हो जाए मेरा, 1 मीटर का हो जाए। तो मैंने क्या किया, ये वाली लेंथ जो थी कितनी थी, 10 सेंटीमीटर। 10 सेंटीमीटर के 5 हिस्से कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, 2-2 सेंटीमीटर का हो जाएगा ये, 2 सेंटीमीटर का एक डिवीजन हो जाएगा। क्या इसके लिए ये वाली कंस्ट्रक्शन करने की ज़रूरत है? नहीं है। तो देखिए 10 सेंटीमीटर की लाइन आई, हमने क्या कर दिया, उसके 5 हिस्से कर दिए और हर एक डिवीजन कितने का हो गया, 1-1 मीटर। यानी ये भी 1 मीटर को रिप्रेजेंट करता है, ये भी 1, ये भी 1, ये भी 1 और ये भी 1। डायगोनल स्केल के अंदर बेटा ये हाइट आप ज़्यादा ले सकते हैं। अब 2 सेंटीमीटर नहीं, आपको ज़्यादा लेनी होगी, आप 5 सेंटीमीटर ले लीजिएगा, ठीक रहेगी। 5 सेंटीमीटर ले लीजिएगा क्योंकि आपको 5 सेंटीमीटर लेने से बहुत सारे सवालों के हल मिल जाएंगे, ठीक है ना। तो 5 सेंटीमीटर आपने हाइट ली, 10 सेंटीमीटर लेंथ ली, 10 सेंटीमीटर के 5 हिस्से कर दिए, 0, 1, 2, 3 एंड 4। हर एक पार्ट कितने मीटर को शो कर रहा है बेटा, 1 मीटर को शो कर रहा है। तो देखिए 3 मीटर तो आप शो कर लेंगे आसानी से, 0 से लेके 1 2 3, 3 मीटर शो हो गया। उसके बाद आती है प्रॉब्लम 4 डेसीमीटर की।
अब ये क्या है, मेरा 1 मीटर है। 1 मीटर के अगर मैं 10 इक्वल पार्ट कर दूं तो ये छोटा सा हिस्सा, ये छोटा छोटा हिस्सा ध्यान दीजिएगा, ये वाला पार्ट 0 से लेके 1, 1 से 2, 2 से 3 जो दिखाई दे रहा है आपको, वो किसको शो कर रहा है, 1 डेसीमीटर को शो कर रहा है। क्यों? क्योंकि मेरा ये यूनिट जो आई थी ये आई थी 1 मीटर, और 1 मीटर के मैंने क्या कर दिए, 10 बराबर बराबर हिस्से कर दिए। तो जो पहली यूनिट आएगी वो क्या, किसको रिप्रेजेंट करेगी, डेसीमीटर को रिप्रेजेंट करेगी। तो देखिए अब हमने क्या किया, ये जो पहला डिवीजन दिखाई दे रहा है, ध्यान दीजिएगा, 0 से लेके यहाँ तक जो पहला डिवीजन दिखाई दे रहा है, इसका मैंने एक्यूट एंगल ड्रॉ किया और 10 इक्वल हिस्से कर लिए इसके कंपास की मदद से, और लास्ट पॉइंट को मिला दिया 0 से, और जैसे ही मिलाया नट ड्राफ्टर को थोड़ा सा घुमाया और ड्राफ्टर को थोड़ा कर दिया वहाँ पे टाइट, और पैरेलल लाइनें आएंगी जैसे ही मुझे पॉइंट मिलेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 इक्वल हिस्से मिल जाएंगे। तो यहाँ पे नेमिंग कर दी मैंने। अब देखिए ये जो हमारे 10 हिस्से आए हैं, 10 हिस्से क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, डेसीमीटर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो जैसे डेसीमीटर को रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक, आपने क्या करना है, अब इस डेसीमीटर के हमें क्या करने हैं, फर्दर 10 भाग करने। यानी देखिए ध्यान दीजिए, ये छोटी सी लेंथ जो दिखाई दे रही है, बिल्कुल छोटी सी, आपको शायद दिख रही होगी, ठीक है, इस छोटी सी लेंथ के मुझे 10 हिस्से करने हैं, तब जाके मेरा ये सेंटीमीटर हो पाएगा। क्योंकि डेसीमीटर क्या होता है, 10 सेंटीमीटर का होता है। अब ये 1 मीटर है, अब ये 1 मीटर है, 1 मीटर है तो एक डिवीजन कितने को शो कर रहा है, 10 सेंटीमीटर को शो कर रहा है, क्योंकि एक डेसीमीटर में कितने होते हैं हमारे, 10 सेंटीमीटर के होते हैं। अब इस 10 सेंटीमीटर के 10 इक्वल भाग करने हैं, इसलिए डायगोनल स्केल की हमारी प्रॉब्लम थोड़ी सी कॉम्प्लिकेटेड होती है, क्योंकि ये इजीली शो हो गया, ये इजीली शो हो गया, अब ये वाली जो चीज़ शो करनी है इसके लिए मुझे आगे बढ़ना पड़ता है। अब देखिए ये काम आपने कर लिया था, 1 2 10 आपने नेमिंग कर ली। अब क्या करेंगे, 9 को आप ऊपर मिलाएंगे डायगनली, ठीक है ना। ड्राफ्टर को क्या कर देंगे, थोड़ा सा रोटेट करके टाइट कर देंगे। क्यों, 9 को मैंने ऊपर मिला दिया है, ठीक है ना। सिमिलरली 8 से 7 से 1 1 तक हमारी ये इंक्लाइंड डायगोनल की लाइन चली जाएंगी। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, हमने जो मेथड सिखाया था आपको डायगोनल स्केल में, अब ये जो हाइट बची है ये 5 सेंटीमीटर ली मैंने, ये 5 सेंटीमीटर है। अब ये <clears throat> छोटा डिवीजन तो 10 सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, 10 सेंटीमीटर के 10 हिस्से करने हैं, तो जब मैं इस लेंथ के 10 हिस्से करूंगा तो ये छोटा सा जो ब्लॉक दिखाई दे रहा है इसके भी हमारे क्या हो जाएंगे, बराबर हिस्से हो जाएंगे। यानी मुझे इस पूरी लेंथ के 10 हिस्से जब करूंगा तो डायगोनल के भी ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, जैसे हमने प्रीवियस मेथड में पढ़ा था। मैं आपको एक बार वो पेज दिखा देता हूं जहां हमने ये काम किया था। ये देखिए हमने क्या किया था, इस हाइट के 5 इक्वल हिस्से कर लिए थे ताकि मेरे डायगोनल के भी 5 इक्वल पार्ट हो सके। सिमिलरली हमने क्या करना है, ये जो हाइट दिखाई दे रही है आपकी 0 से लेके 5 तक, इसके 10 इक्वल पार्ट कर लेने हैं ताकि ये जो डायगोनल मैंने ड्रॉ किए हैं इसके भी 10 इक्वल पार्ट हो सके। ठीक है, तो ये लाइनें मैंने आगे तक एक्सटेंड कर दी हैं। तो ये तो एक देखिए बेटा 5 सेंटीमीटर हमने लिया ही क्यों है, इसीलिए लिया है कि इसके 10 डिवीजन करने में आसानी रहे। तो ये वाला काम आपको करने की ज़रूरत है भी नहीं, ये तो मैंने खाली आपको शो कर दिया। तो देखिए हाइट है मेरी 5 सेंटीमीटर और इसके 10 इक्वल पार्ट कर लूँगा मैं, आधा आधा सेंटीमीटर का एक पार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये हॉरिजॉन्टल लाइनें जाएंगी फिर। ठीक है, यानी ये छोटा सा हिस्सा भी अब आपका डिवाइड हो गया है। अब देखिए हम यूनिट रिप्रेजेंट करने वाले हैं 3 मीटर, 0 से लेके 1 2 3, 3 मीटर हो गया। 4 डेसीमीटर, 0 से पढ़ना शुरू कीजिए, 1 2 3 4, 4 डेसीमीटर पढ़ लिया। अब 6 सेंटीमीटर, इसी के ऊपर पढ़ना चालू कर देना है, 1 2 3 4 5 एंड 6, ये पॉइंट आ जाएगा मेरा C। और ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन आई है CD, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन आई है CD, ये क्या रिप्रेजेंट कर रही है मेरा, ये रिप्रेजेंट कर रही है 3 मीटर, 4 डेसीमीटर और 6 सेंटीमीटर को। यहाँ से एक्सटेंड करूंगा एक लाइन, ठीक है ना, 3 मीटर तक हमारा यहाँ लिखना है हमें, यहाँ डी लिखना है बेटा, यहाँ नहीं लिखना, ये नहीं है, ये गलती से लिख दिया मैंने, माफ़ कीजिएगा। तो CD जो लेंथ है यहाँ तक, ये क्या शो कर रही है, 3 metre, 4 decimetre, 6 centimetre. Extension line लगाई, लिख दीजिएगा 3 मीटर, 4 डेसीमीटर, 6 सेंटीमीटर। ये जो आया है 10 डेसीमीटर आया है, तो यहाँ 10 डेसीमीटर, यहाँ डेसीमीटर लिखिएगा। ये यूनिट क्या रिप्रेजेंट करती है, मीटर, और ये क्या शो कर दिया हमने, सेंटीमीटर। अब अगर आपसे कोई पूछे कि मुझे इस ग्राफ के अंदर ये बताइए 10 सेंटीमीटर कहाँ है, ये रहा बेटा 10 सेंटीमीटर, ये 10 सेंटीमीटर है, ये कितना है 9 सेंटीमीटर, ये कितना है 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 और 1 सेंटीमीटर। बहुत बिंदु की तरह है, दिख भी नहीं रहा आपको, ठीक है ना। तो इस तरीके से ये डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम करनी है। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम भी हम एक बार डिस्कस कर लेते हैं, आपके लिए थोड़ा सा इजी हो जाएगा डायगोनल स्केल को और अच्छे से समझना। देखिए, construct a scale of RF 1/4000। एक स्केल मुझे बनाना है, उसका RF कितना है 1/4000, ठीक है। टू शो मीटर, मीटर उस पर शो कर सकते हो हम, and long enough to measure up to 500 metre. इतना लंबा स्केल होना चाहिए जो कि <clears throat> 500 metre को रिप्रेजेंट करे। तो 500 को मीटर को रिप्रेजेंट करेगा तो मुझे क्या करना पड़ेगा, एक लाइन ड्रॉ करनी पड़ेगी, कितनी लंबी वो मैं अभी बताऊंगा, लेकिन इस स्केल के ऊपर मुझे शो क्या करना है, 374 मीटर ऑन this scale. ध्यान दीजिएगा बेटा, डायरेक्टली नहीं बोला उसने कि ये डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम है, लेकिन आपको समझना है। देखिए बेटा, 3 यूनिट आपको शो करनी है, 4, 7, और 3। ये हो जाएगा हमारा 10th part, ये 20th part, ये हमारा 100th part हो जाएगा, ठीक है ना। तो मुझे 3 यूनिट शो करनी है बेसिकली, यानी 300 मीटर, फिर उसके बाद 70 मीटर और उसके बाद 4 मीटर। इसीलिए मुझे ये डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम आइडेंटिफाई है, ये डायरेक्टली नहीं दिया गया। देखिए लेंथ ऑफ स्केल कैसे निकालेंगे, 1/4000 इंटू स्केल कितना है, 500 मीटर का है, 500 मीटर यहाँ लिखा। मीटर को सेंटीमीटर में कैसे कन्वर्ट करेंगे, 100, सेंटीमीटर को mm में कैसे कन्वर्ट करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर दिया। इस सबको सोल्व करने के बाद लेंथ कितनी आ गई, 12.5 सेंटीमीटर, या यूं कहें 125 mm। अब देखिए ये लाइन जो आपने ड्रॉ की है, ये लंबी, ये कितनी है, 125 mm की है, 125 mm की है ये लेंथ। और हमारे साथ क्या हो रहा है यहाँ पे, इस 125 mm के लेंथ में 500 मीटर रिप्रेजेंट हो गया है। अब देखिएगा बेटा ध्यान से, 125 mm लेंथ है और मैंने इसके 500 मीटर में शो कर दिया। ये 12.5 सेंटीमीटर की लाइन के क्या 5 इक्वल हिस्से कर सकते हैं? हम कर सकते हैं बेटा। 2.5-2.5 सेंटीमीटर का ये पार्ट है, 2.5 सेंटीमीटर के हैं ये डिवीजन, सभी इजीली कर लेंगे। ये वाला मेथड अपनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है ना। तो नेमिंग कैसे करेंगे, अब 500 मीटर के कितने हिस्से करेंगे, ध्यान दीजिएगा 374 मांगा है तो 500 मीटर के कम से कम 5 हिस्से तो करेंगे ताकि हर एक हिस्सा 100 मीटर को रिप्रेजेंट कर सके। तो 0 से लेकर 100, 200, 300, 400 और ये लास्ट वाला तो 500 है ही, ठीक है। तो ये 100-100 मीटर हमने लिख दिया, 500 मीटर ऊपर लिखा, 125 यहाँ, RF यहाँ। अब देखिए ये मीटर भी लिख सकते हैं लेकिन इसके बाद में बात करेंगे। देखिए अब ये यहाँ से लेके यहाँ तक जो डिवीजन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, ये रिप्रेजेंट कर रहा है 100 मीटर को, 100 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्या मैं इस 100 मीटर के 10 बराबर भाग कर दूंगा तो मुझे 10-10 मीटर का एक भाग नहीं मिल जाएगा? बिल्कुल मिल जाएगा। और 10 मीटर को मैं क्या बोल सकता हूँ, एक डेकामीटर बोल सकता हूँ। क्या बोल सकता हूँ, एक डेकामीटर। यानी इस 10 मीटर के अगर मैं 10 भाग कर दूं तो मुझे एक जो छोटा डिवीजन मिलेगा वो किसका मिलेगा, एक डेकामीटर का मिलेगा। तो मैं 0 से लेकर यहाँ तक जो लेंथ दिखाई दे रही है इसके मैं किसी भी एक्यूट एंगल पे लाइन ड्रॉ कर देता हूँ और 10 इस तरीके से डिवीजन काटता हूँ, लास्ट पॉइंट को 0 से मिला के और इस तरीके से ड्राफ्टर को मैंने टाइट कर दिया ना, ये पैरेलल लाइनें आ जाएंगी। और जहाँ जहाँ इस लेंथ को काटेंगी वहाँ मैंने नेमिंग कर देनी है 1 to 10। यानी ये जो मेरा छोटा सा डिवीजन दिखाई दे रहा है आपको वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, 10 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है ना, 10 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो मैंने 300 पढ़ना मेरे लिए इजी है, 0 से लेके 100, 200, 300 पढ़ लूँगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना। 300 मेरे लिए पढ़ना बहुत ईजी है तो मैंने 300 पढ़ लिया। उसके बाद देखिए 300 पढ़ने के बाद अब मुझे क्या पढ़ना है, 70 मीटर पढ़ना है। 0 से लेकर 7 तक जाऊंगा तो 70 मीटर भी पढ़ लिया मैंने, 370 तक तो पढ़ सकता हूं मैं। अब मुझे बाकी के डिवीज़न की दिक्कत आ रही है क्योंकि मुझे 374 मीटर इसके ऊपर पढ़ के दिखाना है। तो 374 मीटर पढ़ के दिखाना है तो थोड़ी सी प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये छोटा सा डिवीज़न जो है दिखाई दे रहा है, बिल्कुल छोटा सा, शायद आपको ध्यान दीजिएगा ये दिखाई दे रहा हो, इसके 10 हिस्से करने हैं। अब प्रॉब्लम आ गई, लेकिन डायगोनल स्केल है ना, उसके लिए आप ये हाइट कितनी लेते हैं, 5 सेंटीमीटर लेते हैं। 5 सेंटीमीटर के 10 हिस्से करना आपके लिए बहुत ईजी है, आधा आधा सेंटीमीटर का एक भाग हो जाएगा। 1 to 10 naming कीजिएगा और हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर दीजिएगा और 9 से ऊपर 10 को मिलाइए और ड्राफ्टर को ऐसे रोटेट करके कर दीजिए टाइट, ये सभी पैरेलल लाइनें आ जाएंगी। यानी आपने क्या कर दिया है, इस डायगोनल को 10 भागों में डिवाइड कर दिया है और हर एक भाग, ये देखिए ये कितने को रिप्रेजेंट कर रहा है हमारा, 10 metre, 9 metre, 8 metre, 7 metre, 6 metre, 5 metre, 4, 3, 2 और 1। ये मैं इसको थोड़ा सा जूम करके बताऊं अगर आपको, थोड़ा सा मैं बड़ा करके दिखा देता हूं। ये डायगोनल बेटा आपका कुछ इस तरीके से आता है, ठीक है ना। ये जो डायगोनल वाला पार्ट है आपका कुछ इस तरीके से आता है, ये पहले वाला, ठीक है ना। ये क्या शो करता है आपका 10 मीटर। जो दूसरा दिखाई दे रहा है आपको ये वाला देखिए, ये वाला छोटा सा, ये आपका शो, ये 10 मीटर, ये 9 मीटर, ये 8 मीटर और सिंपली इस तरीके से 1 मीटर तक शो हो जाता है। तो 374 देखिए 0, 100, 200, 300, ठीक है ना, 300 हो गया, ठीक है। तो मान लेते हैं हम, ये मैंने गलती से एरो हेड यहाँ बना दिया है तो इसको रब कर देते हैं, अभी कोई दिक्कत नहीं है। तो 0, 100, 200, 300, 300 तक यहाँ आ गए हम, ठीक है ना। उसके बाद 10-10 मीटर के पार्ट हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 तक आ गए, 370 हो गया। उसके बाद 4 मीटर और पढ़ना है, 1, 2, 3, 4, इस डायगोनल के ऊपर चलेंगे तो 4 मीटर मुझे मिल जाएगा। ये जो लाल कलर का आपको बिंदु दिखाई दे रहा है ये मेरा कौन से को रिप्रेजेंट करेगा, 4 मीटर को, ठीक है ना। और इसी के ऊपर एक्सटेंशन लाइन ड्रॉ करेंगे, एरो हेड बनाएंगे और यहाँ 300 के ऊपर यहाँ आ जाएगा मेरा, ठीक है ना। यहाँ एरो हेड बना दूंगा मैं तो 374 मीटर हमारा यहाँ रिप्रेजेंट हो जाएगा। इसको लिखिएगा आप 374 मीटर, ठीक है ना, 374 मीटर है। मैं जो एक्स्ट्रा है आपको कंफ्यूजन ना हो उसको ज़रा रब करके दिखा देता हूँ, 2 सेकंड वेट कीजिएगा बस। मैं इरेजर से जो एक्स्ट्रा आपको पार्ट दिखाई दे रहा है उसको रब कर देता हूँ ताकि जब आप पढ़ने लगे तो कन्फ्यूज़न ना हो आपको। तो हम क्या करते हैं, इस लेंथ को रब कर देते हैं, ये हमारी कन्फ्यूज़न कर देगी आपके लिए, क्योंकि ये गलती से मैंने यहाँ एरो हेड बना दिया है और पॉइंट का नाम भी गलती से यहाँ लिख दिया है। तो पॉइंट आएगा मेरा यहाँ, ये मेरा पॉइंट है, पॉइंट बी, ये कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, <clears throat> ये थे मेरे 100-100 मीटर के, 100 मीटर के मैंने 10 हिस्से किए तो एक डिवीज़न मिला मुझे 10 मीटर का, और उस छोटे से डिवीज़न के मैंने 10 भाग कर दीजिए तो मैंने मुझे मिला क्या, 1 मीटर, ठीक है ना। एक एक मीटर के मुझे 10 डिवीजन मिल गए। तो ये रिप्रेजेंट कर रहा है 10 मीटर, 9 मीटर। इंडिविजुअली नहीं पढ़ सकते हम, बच्चे यहाँ पढ़ना शुरू कर देते हैं, गलत है ये। यहाँ से पढ़ना चालू कीजिए, 10 मीटर, 9 मीटर, 8, 7, 6, 5 और 4। ये 4 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, जो कि मैंने इस पॉइंट पे शो किया है। डायगनली चलना है, यानी पहले आपको ऐसे चलना है फिर डायगनली पढ़ना है। यानी पहले आप ऐसे चलेंगे 370, 1, 2, 3 और 4, ऐसे आप मेजर करके दिखाएंगे। और ये जो टोटल लेंथ होगी ये आपकी रिप्रेजेंट होगी किस में, 374 मीटर में। यहाँ लिखेंगे आप डेका मीटर, यहाँ लिखेंगे मीटर और यहाँ लिखेंगे सिर्फ मीटर, ठीक है ना। यानी वैसे देखा जाए तो ये मीटर ही है सारी यूनिट, लेकिन ये क्या है, 10 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, यह 100 मीटर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये यूनिट में को मेजर कर रहा है। यानी आपका 374 है तो ये 10th part हो जाएगा, ये आपका 100th part हो जाएगा, ये 1000th part हो जाएगा। तो इस तरीके से ये यूनिट पार्ट है। वैसे बेसिकली देखा जाए तो ये 10वां हिस्सा, ये 100वां हिस्सा, इस तरीके से है। तो 125 लिख दीजिएगा, RF लिख दीजिएगा, ये प्रॉब्लम हमारी फिनिश हो जाएगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट अपनी डायगोनल स्केल की प्रॉब्लम्स के साथ। कुछ और इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम रहेंगी ताकि आप डायगोनल स्केल को ड्रॉ करना सीखें। बेटा ड्राफ्टर की मदद से ही हो पाएगा ये क्वेश्चन, तो आप ड्राफ्टर से ही मेजर करें, नहीं तो स्केल से अगर करेंगे क्वेश्चन तो गलत हो जाएगा। स्केल से नहीं बना पाएंगे आप इसको, छोटे छोटे डिवीजन हैं, थोड़ी सी भी लाइन पैरेलल नहीं रहेगी तो गलत हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.